जैन दोस्तों मैं आपका दोस्त स्नेक लवरानी तुक्सी जड़े जा और यहां पर तलाजा पर ही एक साफ करेश्ट्यू करने के लिए हूँ पुर्साफ वहां पर बेटा है बेबी कोबरा स्नेक है आईए आप मेरे साथ करने का साफ को करने के दे रहता है झाओ करने के लोके लिए है। ही जिए पकेड़ expos आपना पेड़ आतना कि रिभी बाराहँ जो, हो अता बेवी बॉल्वानू लोगा जाप है दोस्को यह बेवी श्टेटिकल गोवराज साप है को लो को अजया हम फूलो क्यों जो हूं है कि दोस्तों यह चोटा दा बेबी स्पेक्टिकल कोब्रा है और चोटे साप बेहत आक्रमक होते हैं अगर काट ले तो इस्पताल के सिवाप की सारवार और कहीं नहीं हो सकती कि छोटे सापों को बुस्ता जल्दी आ जाता है इसके साथ कोई भी प्रकार की छेड़कानी करनी नहीं चाहिए क्योंकि एक बाइट में कितना जहर उगल देते हैं इसे पता भी नहीं होता है और साप चाहिए चोटा हो या बड़ा हो बीना प्रसिक्षन बीना ट्रेनिंग सापको कभी हैंडल नहीं करना जाहिए क्योंकि आपके लिए जान लेवा साबित हो सकता है अभी तो एकदम शांती है और यह इसकी पीछे की जो स्केल है बेहत प्यारी होती है इसी के हिसाब चाहिए से स्पेक्टेकल केते हैं कोमन कोब्रा में यह दिखता नहीं है और कोमन हो यह स्पेक्टेकल हो पोईजन दोनों में सेमी होता है इसमें निरो टॉक्सिन जहर पाया जाता है जो बेहत खतरनाक होता है अपनी नरोज सिस्टम पे असर करता है इसकी एक बाइट ही मौत के लिए काफी है और साप कभी भी काटे तुम्हें कई बार बता चुका हो के मंत्र तंत्र में ना फसे मंत्र तंत्र से साप का जाहर कभी नहीं उतर सकता जहरीला साप कोई भी काट ले तो ऑस्कुताल के सिवा आपकी सारवा और कहीं नहीं हो सकती यह बाद आपने दीमाग में फीट कर लीजिए कभी भी ऐसी कोई गलती ना करें वरना आपके फेमेली मेंबर की जान जा सकती है उसके जान के साथ खिलवाड ना करें पर दोस्तों इस सब्सक्राइब हो चुका है तो आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ना भूले दोस्तों जहीं देबाद राइब तो बराज शेल